इस वीडियो में हम देखेंगे कि जब एक कंजूस व्यक्ति की परीक्षा लेने भगवान स्वयं आ पहुंचे, लेकिन कंजूस किसी भी तरह से एक धेला देने को तैयार न था। और तो और भगवान ने उसे वरदान भी देना चाहा, लेकिन वह न माना और इस तरह भगवान भी उससे हार मान लेते हैं। dhyan se suniyega, बहुत ही rochak kahani है, आपको पसंद आएगी। किसी नगर में एक व्यक्ति रहता था, नाम था ध्यानचंद। दरअसल वह इतना कंजूस था कि किसी को एक धेला भी नहीं देता था, इसलिए लोगों ने हंसी मजाक में ही उसका नाम दानचंद रख दिया था। एक दिन की बात है, उसकी पत्नी ने उससे कहा, यहाँ से गंगा जी सिर्फ दस कोस दूर है। सारा जीवन तुमने सिर्फ रुपया कमाया और बचाया, कम से कम एक बार गंगा नहा आओ तो तुम्हें भी पुण्य मिले और कुल को भी। दानचंद ने कहा, अरे भाग्यवान, गंगा जी नहाने से क्या मिलेगा? वहाँ पंडे लोग मिलेंगे तो उनको कुछ रुपया पैसा दान देना पड़ेगा। पत्नी बिगड़ कर बोली, अरे तुम जाओ तो सही, जरा दान पुण्य कर दोगे तो क्या बिगड़ जाएगा तुम्हारा। गांव के आसपास के लोगों ने भी समझाया। अब मरता क्या ना करता। दानचंद ने सोचा कि चलो एक बार हो ही आते हैं, नहीं तो पत्नी श्री भी बिगड़ी रहेंगी और गांव में जगहंसाई होगी सो अलग। क्योंकि वह दान देने से डरता था, इसलिए गंगा जी के पास होते हुए भी आज तक कभी गंगा स्नान करने नहीं गया कि कुछ दान दक्षिणा देना पड़ेगा। कुछ लोग होते हैं जिनके पास दान देने को होता तो है, पर उनका दिल नहीं होता। वहीं कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनका दान देने का दिल तो होता है, पर उनके पास कुछ नहीं होता। बहरहाल दानचंद गंगा जी की ओर घर से रवाना हुआ। गंगा घाट पर किसी पंडित को कुछ देना न पड़ जाए, इसलिए उसने कुछ रुपए पैसे भी नहीं लिया और खाली हाथ ही चल पड़ा। वह इतना कंजूस था कि पैसे खर्च न हो, इसलिए इतनी दूर जाने के लिए भी वह पैदल ही चल पड़ा। बहुत देर बाद वह गंगा किनारे पहुंच तो गया, परंतु मुख्य घाट की ओर न गया। उसे डर था कि वहां स्नान करने के बाद घाट के पंडे लोग दान दक्षिणा मांग सकते हैं, इसलिए वह घाट से दूर एक सुनसान जगह तलाश करते हुए एक जगह पहुंच गया। उसने चारों ओर देखभाल कर इत्मीनान कर लिया कि उसके अलावा और कोई व्यक्ति उस घाट पर दूर दूर तक नहीं है। घाट बिल्कुल खाली। वह निश्चिंत होकर गंगा जी में नहाने उतर गया और गंगा जी में डुबकी लगाई। दानचंद की कंजूसी देखकर भगवान श्री हरि विष्णु जी को भी हंसी आ गई कि इतना लोभी आदमी नहीं देखा। भगवान ने कौतूहलवश सोचा कि इसकी परीक्षा लेनी चाहिए। उन्होंने तुरंत पंडे का वेश धारण किया और उसी घाट पर पहुंचे जहां दानचंद नहा रहा था। जैसे ही दानचंद डुबकी लगाकर आया, पंडित के वेश में भगवान तुरंत बोले, यजमान की जय हो।
दानचंद अचानक पंडित जी की ओर देखकर घबरा गया और बोला, आप कौन हो? पंडित जी बोले, ब्राह्मण हैं महाराज, इसी घाट पर रहते हैं और भगवान का भजन करते रहते हैं। दानचंद बोला, हद है, यहाँ भी नहीं छोड़ा। पंडित जी बोले, घाट पर तो और भी दूसरे पंडे रहते हैं, इसलिए हम तो यहीं सन्नाटे में पड़े रहते हैं। आपके जैसे यजमान यहीं पर हमारे वर्ष भर तक के भोजन व्यवस्था कर देते हैं तो गुजर बसर होता रहता है, इसलिए किसी बात की चिंता नहीं रहती। यह सुनकर दानचंद कांप गया, झुंझला कर बोला, पर हम नहीं कर सकते, हम नहीं कर सकते और हम नहीं करेंगे। एक वर्ष तो क्या, एक दिन की भी नहीं कर सकते। अरे एक दिन तो बड़ी दूर की बात है, हम तो एक समय का भी नहीं कर सकते। ब्राह्मण के वेश में विष्णु जी हंसकर बोले, दान तो श्रद्धा की बात है, जितना करो कोई जबरदस्ती थोड़े ही है। आपकी जैसी श्रद्धा हो, पर कुछ न कुछ तो आपको देना ही पड़ेगा, नहीं तो पानी से बाहर नहीं निकलने दूंगा। गंगा जी का स्नान जो आपने किया है, सारे पाप धुल गए। दान देकर पहला पुण्य कमा लीजिए। जब पंडित जी नहीं माने तो दानचंद हार कर बोला, अच्छा ठीक है, एक धेला दे देंगे, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है मेरे पास। पंडित जी मन ही मन हंसकर बोले, चलो कुछ तो दिया। पंडित जी बोले, हम तो संतोषी ब्राह्मण हैं, चलो यही ठीक है, लाओ। दानचंद घबरा कर बोला, अभी नहीं, अभी नहीं, अभी तो मैं कुछ भी नहीं लाया हूँ। दानचंद बोला, एक धेला जो हम देंगे वह उधार रहा, आप हमारे घर से आकर ले जाना। दरअसल उस जमाने में धेला चलता था, जैसे आज के ज़माने में एक रुपया होता है, वैसे ही तब एक धेला हुआ करता था। पंडित जी ने मन ही मन सोचा, एक तो एक धेला देगा, वो भी उधार देगा। पंडित जी मुस्कुरा कर बोले, चलो यही ठीक है। पंडित जी ने सहमति जताई कि ठीक है, वो दानचंद के घर से आकर एक धेला दक्षिणा ले लेंगे। दानचंद ने घर की राह पकड़ी, पैदल ही चलता हुआ घर पहुंचा। चलते चलते शाम हो गई थी। घर पहुंचते ही थककर चूर हो गया। वह घर में भीतर सोने ही जा रहा था कि बाहर से आवाज आई, यजमान की जय हो, यजमान की जय हो। दानचंद ने पत्नी से कहा, देखो बाहर कौन आया है। पत्नी बाहर होकर भीतर आई तो दानचंद से बोली, किसी पंडे को एक धेला उधार कर आए हो, वो देने के लिए कहा आए थे क्या? दानचंद ने बोला, हाँ कहा था, क्यों? पत्नी बोली, वो आ गए हैं, बाहर बैठे हैं। दानचंद आश्चर्य से बोला, आ गया वो? पत्नी बोली, हाँ। दानचंद बोला, कह दो कि हम बीमार हैं, दो चार दिन बाद आना।
पत्नी ने पंडित जी को हाल कह सुनाया। पंडित जी बोले, अरे अरे, यजमान बीमार हैं, दान मिले चाहे न मिले, लेकिन हमारे संकल्प में तो वह हमारे यजमान हैं। ऐसे संकट में यजमान को छोड़ना धर्म नहीं है, हम नहीं जा सकते, हम यहीं रहेंगे जब तक यजमान स्वस्थ नहीं हो जाते। आप तो हमारे भोजन सामग्री की व्यवस्था कर दो, भोजन हम आप ही बना लेंगे। पत्नी ने अंदर जाकर दानचंद को यह बात बताई कि वह नहीं जा रहा, वह तो जब तक आप बीमार हो तब तक यहीं रहने की बात कर रहा है और खाने पीने की बात कह रहा है, इससे अच्छा है कि दे दो धेला। दानचंद ने माथा पीट लिया कि कैसे पीछा छुड़ाऊं। तब जाकर झुंझलाकर अपनी पत्नी से बोला कि जाकर कह दो कि दानचंद मर गए। पत्नी बोली, ऐसा कैसे कह दें जी, यह तो पाप है। दानचंद बोला, तुम जाकर कहो तो सही, हम सांस रोक कर पड़े रहेंगे, पता ही नहीं चलेगा किसी को। इस पर पत्नी ने रोते हुए कहा कि अभी अभी वो तो चल बसे, अब तो जाओ। पंडित जी बोले, शिव शिव शिव, यह तो बहुत बुरा हुआ, लेकिन अब ऐसे समय में हम कैसे जा सकते हैं और आप अकेली कहाँ कहाँ भटकती रहोगी। आप बैठो, मैं सारे गांव में खबर देकर आता हूँ। पत्नी पंडित जी को रोक पाती इससे पहले ही पंडित जी के रूप में भगवान बिजली की गति से सारे गांव में खबर करके आ गए कि दानचंद मर गए, दानचंद मर गया। लोग सचमुच इकट्ठा हो गए। भगवान को हंसी आई कि ऐसा जिद्दी नहीं देखा कि सांस रोक कर पड़ा हुआ है। लोगों ने उसे मुर्दा समझकर उठाया और सब यात्रा की तैयारी होने लगी। अब दानचंद की पत्नी सही में जोर जोर से रोने लगी, यह कहते हुए कि अरे ये तो जिंदा हैं, अभी मरे नहीं हैं। लेकिन गांव वाले ढाढ़स बंधाते हुए बोले कि बहन, जाने वाले को कौन रोक सकता है, वह तो गया, यह तो तुम्हारा मोह है, जो कह रहा है वह जिंदा है, इसलिए धीरज रखो। पत्नी रोते हुए बोली, काहे का धीरज रखूं, अभी नहीं मरे ये। पर पत्नी की किसी ने एक न सुनी और गांव वालों ने दानचंद को बांध दिया। वो बेचारी रोती रह गई। भगवान को बड़ी हंसी आती रही कि बहुत जिद्दी आदमी है। सब यात्रा शमशान घाट पहुंच गई और भगवान पीछे पीछे पंडा बने हुए पहुंच लिए। वहां दानचंद को जलाने की तैयारी होने लगी, लेकिन तब भी वह सांस रोककर पड़ा रहा कि कहीं पंडित जी को मालूम न चल जाए कि वह जिंदा है। भगवान ने कहा कि हम कभी नहीं हारे, पर आज तो हम भी हार गए। ऐसा गजब का आदमी हमने कभी नहीं देखा।
भगवान ने सोचा कि यह मर जाएगा लेकिन धेला नहीं देगा। भगवान गांव वालों से बोले कि वो यजमान के कान में कुछ मंत्र बोलेंगे ताकि इनको मोक्ष मिले। भगवान उसके कान के पास मुंह ले गए और भगवान ने उसके कान में कहा कि मैं भगवान विष्णु हूँ, आया हूँ baikunth से तुम हित नाता जोड़। मैं baikunth से तुमसे नाता जोड़ कर आया हूँ। दानचंद ने सोचा कि यह तो भगवान है और उसने जैसे ही आंखें खोली तो देखा वही पंडा। उन्हें देखते ही उसने वापस से आंखें बंद कर ली। भगवान बोले, हम हार गए तुमसे, हम तुमसे कुछ नहीं लेंगे, तुम ही हमसे कुछ मांग लो। भगवान ने कहा, मांग ले हो वरदान कछु। और दानचंद धीरे से बोले, धेला दीजिए छोड़, बस मेरा धेला छोड़ दियो महाराज, और कछु नहीं। भगवान ने दानचंद के लोभ के आगे हार मानी और उसका धेला छोड़कर चले गए। दानचंद को तो पता भी नहीं चल पाया कि उसके पास स्वयं श्री हरि विष्णु जी आए थे। इसलिए परम पूज्य गुरुदेव श्री राजेश्वरानंद जी महाराज का कथन है कि जो दान नहीं करता वो सबसे बड़ा नादान होता है। जैसा कि आपने देखा, अपने लोभ के कारण स्वयं आए हुए भगवान को नहीं पहचान पाया और भगवान के बोलने पर भी न ही उनसे कोई वरदान मांग पाया।